नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane asan में। दोस्तों, एक बीमार व्यक्ति, उसके पास दो चॉइसेस होते हैं। या तो उसे बीमारी को वो मानकर बैठ जाए और फिर बोले मैं क्या कर सकता हूँ, ये बीमारी हो गई है, अब कुछ भी मेरे हाथ में नहीं रहा। लेकिन दूसरा व्यक्ति क्या करता है, वो सॉल्यूशन की तरफ आगे बढ़ता है। उसके डगमगाते हुए कदम उसे डराते हैं, लेकिन वो हार नहीं मानता, वो आगे बढ़ता है और सॉल्यूशन माइंडसेट से उसका आंसर ढूंढता है। ऐसा ही एक एग्जाम्पल आज हमारे साथ है। आइए करमजीत सिस्टर से बातें करते हैं। Om Shanti sister, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, हमने आपकी जर्नी पिछले एपिसोड में जाना और मैंने सच में आपने हमें बहुत सरप्राइज़ किया है, क्योंकि इतनी छोटी उम्र में अर्थराइटिस जैसी बड़ी बीमारी से आपने जीत हासिल की है। एंड मैं जानना चाहती हूँ सिस्टर कि आपने कहा था पावर ऑफ थॉट्स, जो आपने कहा था, उसके बारे में अगर आप थोड़ी सी और रोशनी डालें तो बहुत अच्छा होगा।
आ, जी बिल्कुल, power of mind has a very big role to play in our life.
जी।
आज मुझे सुन रहे उन सभी दर्शकों से कहना चाहूँगी कि जो भी व्यक्ति चाहे कितनी भी बड़ी बीमारी से क्यों ना जूझ रहे हों, लेकिन अगर पावर ऑफ माइंड उससे ओवर पावर कर जाए तो वो बीमारी से आप बहुत जल्दी छुटकारा पा सकते हैं, आप उससे जीत प्राप्त कर सकते हैं।
जी। जी।
ऐसी कुछ भी चीज़ नहीं है सृष्टि पर या ऐसी कोई भी बीमारी नहीं है, चाहे वो कैंसरस क्यों ना हो, चाहे वो ट्यूमर्स क्यों ना हो, चाहे वो कोई भी ऐसी घातक जानलेवा या ऑटो इम्यून डिजीज़ क्यों ना हो, लेकिन हम उससे बहुत इजीली बाहर निकल सकते हैं if we use the power of mind.
Right.
और ईश्वर का साथ लेकर हम उससे अगर जीत प्राप्त कर लेते हैं तो it's very easy to go like go through it, और हम बहुत आसानी से उससे बाहर निकल सकते हैं।
जी।
तो uh, उस जर्नी पे चलते हुए it was 2014 when I was um, having it in my body, blood में था बट Symptoms नहीं थे, क्योंकि 2012 टू 2014 के बीच में मैंने एलोपैथी, आयुर्वेदा, नेचर क्योर, ये सारी चीज़ें ट्राई कर ली थी।
ji.
हर तरह से योगा एंड प्राणायाम को भी ट्राई किया था और इसी के साथ एक्यूप्रेशर्स भी सीखा था, एक्यूप्रेशर करवाया भी था। सुजोक थेरेपी एक होती है, एक कलर थेरेपीज होती हैं, कलर्स लगाए जाते हैं हाथों पर या पैरों पर और साथ में सीड्स को यूज़ किया जाता है, टेप से बांधते हैं वो, तो वो इन इटसेल्फ अलग से एक पेन है, क्योंकि जब आपकी बोन्स के ऊपर सीड रख के उसको बहुत टाइट लपेटा जाएगा, उसको बांधा जाएगा, तो वो और पेन्स होती हैं।
जी। जी। और दुखेगा।
तो एक पेन ऑलरेडी बॉडी में है, दूसरी पेन्स हम खुद इंड्यूस कर रहे हैं to finish the other pain. तो वो चीज़ें भी ट्राई कर चुके थे, बट अल्टीमेटली ठीक है 2014 एंड 15, अ, वो थोड़ा सा 16 तक टाइम पीरियड ऐसा था when there was no symptom in my body, and during that period, uh, Rotary International से मुझे चुना गया था to represent India in Canada.
या Okay.
So I went to Canada, Toronto and Montreal to represent our country, and by God's grace even I was very surprised कि ऐसी बीमारी से निकल करके I was able to lift that 32 kgs, uh, um, suitcase my on my own.
Oh!
I was able to lift, जबकि मैं अपने कॉलेज का एक छोटा सा हल्का सा, अ, बैग भी लिफ्ट नहीं कर पाती थी पहले।
ओह!
और उस टाइम पर आप देखिए पावर ऑफ माइंड का ये जादू या ये चमत्कार था that all the way, uh, I went to Canada all alone, I represented my country over there, और फर्स्ट प्राइज़ भी हमने जी-, जीता।
Wow!
और जब वेट तक लिफ्ट किया and I felt that I am okay now.
या
लेकिन 2016 के एंड होते होते अगेन मेरी बॉडी में वो सभी पेन्स और वही सारी स्थिति वापस शरीर के अंदर आ गई। तो I was, अ, अब यहाँ पे मेरी रिसर्च शुरू हो गई थी कि पहले एक प्रॉब्लम थी, पावर ऑफ माइंड से वो सुप्त अवस्था में चली गई, Symptoms नहीं थे, रिपोर्ट्स में आ रहा था, और फिर ठीक होने के बाद, 2 साल ठीक होने के बाद अब फिर से मुझे मतलब रिलैप्स हुआ है और उसका अटैक फिर से आरए का हुआ है, अर्थराइटिस का अटैक हुआ है और फिर से वो पेन्स वगैरह बॉडी में आ रही हैं।
राइट। फिर से रिलैप्स। राइट। राइट।
तो उसके बाद, अ, then I started with the diet reform कि मैं रॉ डाइट पे आ गई। तो नियर बाय, अ, अब इस टाइम पर आते आते 2016 and 17, that was the time when I was preparing for UPSC.
अच्छा।
<laughs> Yeah, so it was my like passion because, uh, I wanted to be a doctor in my childhood, but because of, uh, chemistry के डर से मैंने वो छोड़ दिया था। <laughs> मुझे केमिस्ट्री पसंद नहीं थी, मुझे ऑल द केमिकल्स पसंद नहीं थे, एंड आई नेवर न्यू कि देखो केमिकल्स ही हमारी बॉडी के लिए नहीं बने हैं, शायद इसीलिए बाय नेचर मुझे केमिकल्स को पढ़ना पसंद नहीं था।
अच्छा, तो आपको केमिस्ट्री नहीं पसंद। ओके। हुँ। <chuckles>
तो उसके लिए मैंने मेडिकल को छोड़ा था। But I want, it was always in me that I wanted to do something passionate, I wanted to do something, uh, like I was authoritative.
जी।
तो थोड़ा सा I wanted to go for in administration, तो I started preparing for UPSC. लेकिन जैसे जैसे प्रिपरेशन स्टार्ट कर ली 16 में, 17 में, 18 में, साथ साथ मेरा फिर, अ, जो अर्थराइटिस था उसका भी प्रकोप इतना बढ़ गया कि I used to go for the my UPSC classes and then come back and I, I just used to throw Away my books, throw away my body on the bed and I used to cry away कि मेरे हर एक ड्रीम के आगे ये शरीर क्यों आ रहा है।
Oh!
I am not able to fulfil my dream, I am not able to do what I want to do.
या
वो एक, अम, एक बहुत बड़ा, अ, वार होता था, एक बहुत बड़ा अटैक होता था माइंड के ऊपर when I used to suffer from pains, because, uh, pain killers and steroids are not the answer to cure rheumatoid arthritis.
okay,
That is only suppression. कितनी पेन किलर्स खा लोगे?
राइट,
पेन किलर्स का असर कुछ देर तक रहता है, उसके बाद फिर रिपीट करनी पड़ती है।
राइट,
ऐसा ही करते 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 आपकी बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। So I never took pain killers. मैं देख के रख देती थी, मेरे को पेन होता था, I used to look at them, मैं उसको उठाती थी, मैं फिर वापस रख देती थी कि खानी नहीं है, आई एम नॉट, मैं सहन कर लूँगी इस पेन को, पर मैं खाऊँगी नहीं, मैं और नुकसान नहीं कर सकती बॉडी का।
हुँ,
तो यूपीएससी फिर प्रीलिम्स क्लियर हुआ, बट मेंस के लिए I could not appear, pains इतना बढ़ चुका था, आई लेफ्ट इट।
जी,
तो उसके दौरान फिर मैंने न्यूट्रिशन, प्लांट बेस्ड न्यूट्रिशन को स्टडी करना शुरू कर दिया।
ओके,
प्लांट बेस्ड न्यूट्रिशन को स्टडी करते करते मैंने कॉर्नल यूनिवर्सिटी यूएसए से उसका सर्टिफिकेशन लिया, and that I applied on myself.
nice,
And as a plant based nutritionist मैंने वो जब देखा कि वीगन होने के बाद, vegan in the sense I just left milk and milk products but not ghee.
okay,
देसी गाय का देसी घी मैंने एक भी दिन नहीं छोड़ा, बिकॉज आई न्यू कि वात के लिए वो बहुत ज़रूरी है।
right,
Oil and ghee is very necessary to curb vata problems, तो वात नाशक होता है। तो उसको लेते लेते फिर बाकी सारी मैंने fruit diet and salads diet वो सारा लिया, कुक्ड फूड को थोड़ा कम किया, बाकी अननेसेसरी चीज़ों को बंद किया, तो उससे मेरी स्थिति काफ़ी इम्प्रूव हुई।
okay,
लेकिन उसी सेम डाइट से जब स्प्रिंग सीज़न, ऑटम सीज़न आया या जब रेनी सीज़न आया, उसी डाइट से प्रॉब्लम्स बढ़नी शुरू हो गई।
okay,
तो again it was a time of research for me कि एक डाइट जो समर्स में आपको अच्छा कर रही है, वही डाइट आपको रेनी सीजन में जाके प्रॉब्लम्स दे रही है।
कि अभी क्या करना है?
तो again I noted everything since my 2012, I noted down everything like a journey on a diary कि ये शायद कभी किसी को और को भी हेल्प कर सकेगा। तो
ये मैं सिर्फ़ इतना बोलूँगी सिस्टर यहाँ पर अ, कि आप सिर्फ़ health health से रिलेटेड नहीं कर रहे हैं, you are a scientist.
<laughs>
क्यों मैं बोल रही हूँ? बिकॉज़ अ, हर इंसान की अपनी एक जर्नी होती है।
या
जिस तरह से आपने खुद अपने बलबूते पर, क्योंकि ऑब्वियसली आई एम श्योर कि आपकी फैमिली भी सपोर्टिव होगी इस जर्नी में, लेकिन आपने खुद के बलबूते पर जो जिस तरह से आप हर बार बोल रहे हैं मैंने ये अप्लाई किया, फिर मैंने ये सीखा, फिर मैंने ये किया विथ द पेन।
यस ऑफ कोर्स। <laughs> हाँ, यस,
ऐसे नहीं कि मैं बेड पे पड़ी हूँ और मुझे लग रहा है कि अभी बस ऐसा आपने नहीं किया। तो ये you are a real hero, I must say that.
Thank you, thank you. That's all because of the grace of God.
Ji. Yes.
अगर ईश्वर का साथ नहीं होता, उसकी विल पावर नहीं होती या वो अ, उसने वो इतनी छत्र छाया नहीं दी होती, शायद हम अकेले कुछ नहीं कर सकते थे।
Right. True.
लेकिन इट्स ओनली शायद अ, किसी के लिए मार्गदर्शक बनना अ, उसका ये प्लान था शायद बहुत बड़ा। <laughs> तो it was 2018 that I met one more doctor, Doctor Parmal Singh Tanwar.
Ji.
He is an classical homeopath from Chandigarh.
Okay.
तो किसी के थ्रू उनसे मिले। समबडी केम, वो डिप्रेशन और सिजोफ्रेनिया के पेशेंट थे। They came to me as they knew that I am into teaching और हीलिंग स्पिरिचुअली थ्रू meditation.
या। जी।
तो वो अपनी प्रॉब्लम के लिए मेरे पास आए थे। जब उन्होंने देखा मुझे फिजिकल प्रॉब्लम्स हैं, although my mind was completely fit, but physical problems होने की वजह से दे सजेस्टेड मी कि एक बार आप सब ट्राई कर चुके हो, छः सात साल हो चुके हैं, 2012 ऑनवर्ड्स, now it's was 19, आप एक बार उनसे मिलिए, ट्राई करिए एंड हो सकता है आप ठीक हो जाएं।
या। जी।
So that was the day when I met the doctor. He said कि हमें आपको ठीक करना है, हमें बीमारी को ठीक नहीं करना है। आप ठीक हो जाएंगे, आपके शरीर में जितनी भी कमियां हैं एक एक करके दूर होती चली जाएंगी, सभी बीमारियां अपने आप चली जाएंगी। तो that was something very different for me.
या मैंने भी ये सुना नहीं है कभी।
वो मैंने अपनी मतलब 28 की एज तक, आफ्टर 25, 29, 30 की एज तक कभी ये सुना नहीं था, कभी किसी डॉक्टर को ऐसा बोलते हुए नहीं सुना था, कहीं ये इन्फॉर्मेशन मैंने पढ़ी नहीं थी कि मुझे ठीक होना है, गठिया ठीक नहीं करना है।
हाँ जी। बिल्कुल। अ, मतलब उनका क्या ये कहना था कि वो अ, मतलब हम अपने संकल्पों को चेंज करना है या फिज़िकली क्या मतलब what was he trying to say?
He was trying to say कि मेडिसिन जो वो Treatment देंगे, जो वो एक्यूरेट होम्योपैथी Treatment हमें देंगे, that would heal me emotionally, mentally and physically.
जी। Okay.
या कि वो हमें तीनों ही स्तर पर इम्प्रूव करेगा। He was about, he was saying, he was telling me कि गठिया ठीक करोगे तो कुछ और निकल आएगा, कल, कल को कैंसर बन सकता है।
ओह!
आ, अगर एक बीमारी को आप सप्रेस करते हैं, वो शरीर में जा कर के सेकंड उसके नेक्स्ट लेयर में शिफ्ट हो जाती है, as there are 7 layers in the body.
हुँ। Okay.
तो बीमारी एक से जाकर दूसरे प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेसिव होकर के नेक्स्ट लेयर पे चली जाती है और बड़ा रूप ले लेती है।
ओके।
तो naturopathy, Ayurveda and homeopathy, if done in accurate manner and in its original form, तो वो तीनों का कॉन्सेप्ट सेम है, to cure the person, not the diseases.
Okay.
तो देन आई सेड, वो समय था 2019, अ, 18 एंड 19 के बीच का ही था, because it was the end of 2018 and 19 was about to begin.
Yes.
उस समय मैंने ये संकल्प दिया था ईश्वर को कि ये आज पर्सन जो कह रहे हैं, जो डॉक्टर कह रहे हैं, अगर ये सत्य हुआ, अगर मैं सच, सच में ठीक हो गई, then my life would be only for, uh, health, uh, like sector, और, और आई से कि मैं अपने आप को डेडिकेट करूँगी ताकि मैं दूसरों को ठीक कर सकूँ। जो लोग गलत रास्ते पर चल रहे हैं या अपनी छोटी-छोटी गलतियों की वजह से बड़ी-बड़ी बीमारियों से जूझ रहे हैं, I would try to dedicate myself to cure them, to heal them and to guide them with my own experiences.
Right. Wow.
तो जब 2020 एंड 2021 के बीच का टाइम पीरियड था, then again my blood tests were done. जब दो ढाई साल हो चुके थे वो Treatment लेते हुए, साथ-साथ में मेरा plant based nutrition and ayurvedic home remedies वो भी चल रही थी, योगा एंड प्राणायाम भी चल रहा था।
जी।
तो वो सारे की, अ, meditation of course every day we used to do it. तो वो सारा होलिस्टिक अप्रोच से जब अपने आप को मैं ठीक कर रही थी, तो 2020 में आकर के जब हमने वो ब्लड टेस्ट करवाए, and I to my surprise everything was normal.
Oh, wow.
And not only arthritis was cured, I was, uh, emotionally I was confident, physically I was confident, I could dance and perform Bhangra performance again after 8 years.
Wow. Oh, are you serious?
Yes, हमने पूरी टीम के साथ ग्लोबल फेस्ट पे, ग्लोबल समिट पे, अ, परफॉर्मेंस दिया था।
Wow.
एंड देन उसके बाद मेरे अंदर एक कॉन्फिडेंस था कि yes I can, uh, play the sport again, I can do all those things that I used to do earlier. I was the motivational speaker, I was the speaker for the youth. वो सारी चीज़ें मुझसे छूट गई थी।
जी।
आई, मैं, मैंने, मैंने सबसे बात करना बंद कर दिया था। मैं सोशल मीडिया से बहुत ऑफ हो गई थी। I use, I was never connecting to anyone anywhere.
Yeah.
तो people never knew where I am, they were like कि वो ठीक नहीं है इस तरीके से। तो जब वो रिजल्ट्स देखे हमने, तो मेरी allergies, I was having, uh, allergies from 75 items, food items and some like dust particles, uh, बहुत सी और चीज़ें थी मेरे, uh, एलर्जी रिपोर्ट में, तो वो एलर्जीज भी ठीक हो गई।
Oh.
तो जब इतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स मैंने देखे, तो डॉक्टर वाज वेरी हैप्पी, uh, उनको he was very happy because he wanted to cure me, दिल से क्योर करना चाहते थे मुझे।
Yeah. I'm sure, I'm sure. जी।
तो when I, I was really surprised, तो that day I decided and I told him that I want to learn this from you.
<laughs>
आप मुझे ये शिक्षा दें कि आप कैसे ये ठीक कर पाते हैं सबको, आपने मुझे कैसे ठीक किया है, what is the concept behind it.
Yes.
That day I started even practicing homeopathy, classical homeopathy with him, and uh, of course as a nutritionist, as a dietitian, मैंने डाइट, न्यूट्रिशन और प्लांट बेस्ड न्यूट्रिशन को तो स्टडी किया ही था, और साथ में वाग्भट और निघंटू, मतलब it was an holistic approach.
Wow!
तो आज जब मेरे पास पेशेंट्स आते हैं तो आई बिल्कुल अथॉरिटी के साथ मैं उनको अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ कि आप मेरा एक्सपीरियंस सुनेंगे तो this is the process of cure.
जी।
Very important एक चीज़ बताना चाहूँगी, प्रोसेस ऑफ क्योर कैसे चला।
कैसे?
जब तक जब मैंने मेडिसिन स्टार्ट करी है उनसे, होम्योपैथी Treatment स्टार्ट किया है, उसको स्टार्ट करने के बाद three to four times I had loose motions, I had diarrhoea, I had multiple times I had fever, multiple times I had uh, cough, cold and few skin allergies.
Okay.
इस सब को मैंने कभी भी कोई भी मेडिसिन लेके सप्रेस नहीं किया।
ओके.
जो भी शरीर से निकल रहा था उसे बाहर निकलने दिया, because this is the concept जो डॉक्टर ने बताया था कि जैसे जैसे कहूँगा वैसे वैसे आपको करना है।
Naturally. राइट.
और because I was taking it as a mission कि अगर ठीक हो गई तो this will pave a path for others.
Yes.
So वो जैसे कहते थे मैं वैसे ही करती थी। जब उन्होंने बोला फीवर हुआ है होने दो, it's good for health. Loose motions हुए हैं होने दो, कितने दिन लग लेंगे, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, आठ दिन, तो you you won't believe one week लगातार मुझे तीन चार बार ऐसा हुआ है, three to four times in two and half years कि मुझे वन वीक लगातार फीवर, लूज मोशंस, वॉमिटिंग एक साथ हुए हैं।
ओके.
वरना लोग एक दिन के फीवर से डर करके दवाइयाँ खा के बैठ जाते हैं।
Exactly, एग्जैक्टली.
तो whole one week I was like doing nothing, बस ऑन द बेड एंड अपने बेड पे बैठे बैठे जो काम हो सकते थे वो किए, बट नॉट गोइंग आउटसाइड।
Right.
तो आई न्यू दैट कॉन्सेप्ट कि बॉडी का टॉक्सिक वेस्ट जब तक बाहर नहीं निकलेगा तब तक क्योर होना या क्योर मिलना नियर टू इम्पॉसिबल है, because this is nature, this is what nature is.
Possible ही नहीं है। सही बात है। True.
जब घर से कूड़ा करकट बाहर फेंक रहे होते हैं तो वो बाहर ही जाना चाहिए। सारे घर का कचरा इकट्ठा करके अगर आप बाहर फेंकेंगे तो घर सारा साफ होगा ना, और वहाँ से अगर उसको वापस आप धकेल के कहीं कोने में डाल देंगे घर के, तो वो एक दिन सड़ता सड़ता बहुत बहुत ही ज़्यादा फाउल स्मेल देगा, बांस मारेगा, तो उसकी वजह से घर सारा आप रह, आपके रहने लायक नहीं होगा।
राइट. बिल्कुल, बिल्कुल। राइट।
तो ये शरीर हमारे लिए क्या है? एक मंदिर है।
जी।
तो इस मंदिर में जब मैं आत्मा रहती हूँ तो इस शरीर का स्वस्थ होना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि हम स्वच्छ कपड़े पहनते हैं।
ओके।
तो ये ये चीज़ को जानना कि as soon as the toxic waste will come out of the body, I will be cured.
Yes.
तो ये कॉन्सेप्ट को मैंने होने दिया, इस प्रोसेस को समझा, process of cure, direction of cure को समझा।
जी।
और अब इसमें ये भी बताना चाहूँगी कि प्रोसेस ऑफ क्योर में आपको सारी चीज़ें रिपीट होती हैं।
अच्छा।
जी, तो जो जो पेन्स मेरी पहले ठीक होती चली गई वो वापस रिपीट हुई, छोटे छोटे इंटरवल्स में रिपीट हुई।
वो फिर हो रहा है? ओह! ओह!
तो मैंने उनको बताया कि मेरे को पैरों में अब पेन आ गया है, तो ही सेड कि इट्स गुड बिकॉज पैरों से ही तो स्टार्ट हुआ था, तो it should come back to the feet.
हम्म, okay.
तो ऐसे धीरे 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 करते करते slowly and gradually I got cured myself from rheumatoid arthritis and today here I am in front of you.
जी।
तो इसमें लेकिन ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, योर इमोशनल फैक्टर्स, इमोशनली आप कितने स्ट्रांग हैं throughout the process of your cure, आपके आसपास का एनवायरनमेंट कितना पॉजिटिव है, आपको लोग कितने सपोर्ट कर रहे हैं, योर फैमिली और your whosoever is in the family around you, and then your own physical will power, आपकी मेंटल विल पावर, ये सारी चीज़ें मिल करके आपको ठीक करती हैं।
Right, yes. राइट. Right. Yes. Yes. और एक चीज़ उसमें मैं जोड़ना चाहूँगी जो मैं अ, आपके इमोशंस जब आप बोल रहे थे तब मैंने देखा कि आपको ईश्वर के ऊपर बिना मतलब जैसे कहते हैं ना कि अखुट ट्रस्ट था कि he will be doing something for me या वो मेरे लिए कुछ रखे हैं आगे चल के।
हम्म, yes.
आप जैसे कुछ ढूंढ रहे थे, जैसे मैंने नोटिस किया आप ढूंढ रहे थे कि ये ये सोल्यूशन है, ये सोल्यूशन है, ये सोल्यूशन है, आप ढूंढ रहे थे, लेकिन आपको एक अल्टीमेट सोल्यूशन मिला जो आपका वो जो ट्रस्ट था भगवान के प्रति वो आपको जस्टिफाई किया भगवान ने। Am I right?
Yes, of course, because there was a time when literally I used to ask for that death.
अच्छा।
Uh, मेरी ऐसी कंडीशन भी हुई थी बीच में that ev- uh, in winters every morning uh, my bed used to be kept outside in the sun because वात uh, के प्रॉब्लम्स में जब धूप होती है आपको बहुत अच्छा लगता है।
okay.
जैसे जैसे सूरज ढलना शुरू हो जाता है हमें लगता है कि बस सूरज ना जाए तो अच्छा है। It's very tedious to stay without sun.
हाँ। Okay.
आप बिलीव करेंगे कि सिचुएशन ऐसी होती थी, I couldn't even comb my hair, sometimes I couldn't take bath on myself, sometimes I couldn't even change my clothes.
oh!
तो वो पेन्स इतनी होती हैं कि अगर आपने एक कॉम्ब को भी लिफ्ट किया है तो उतना सा लिफ्ट करने में आपकी रिस्ट में पेन होगा, रिस्ट जॉइंट में पेन होगा।
ओह!
Similarly in your arms, in your elbows, uh, in your shoulders, everywhere around your body.
या।
Because arthritis, uh, rheumatoid arthritis is that आपकी nerves, आपके muscles and your bones, all the three get get affected and of course your brain, क्योंकि माइंड के ऊपर बहुत डिप्रेसिव असर होता है जब पेन्स हो रही होती हैं।
Yes. I am sure, I am sure.
तो that was the time I even used to ask for death कि नहीं चाहिए ऐसी ज़िंदगी, it's better you take me from this world, इससे तो मौत अच्छी है।
Right. Yeah. Right.
तो I should like leave this body because I don't want to live in this body with so much pain.
Yeah.
But वो विल पावर कहीं ना कहीं ईश्वर का जैसे मदद करता गया और रास्ता मिलता गया। And today when I am able to cure other people who are having arthritis, it's a big sign of relief for me.
Yes.
मुझे बहुत खुशी होती है जब कोई मुझे ये कहता है I am able to walk now, I am out of pain now.
Wow!
तो फिर there I can justify myself कि यस, मैंने जो इतना पेन सहा है तो आज अगर मेरी वजह से किसी को मदद मिल रही है, this is like a full justification for me.
Wow! <laughs> Hmm. I am sure, I am sure. And sister आपने थोड़ी देर पहले कहा था कि मैं डॉक्टर बनना चाहती थी, मैं बनी नहीं, लेकिन ये बात अभी मैं कहूँगी झूठ है, क्योंकि आप सच में एक डॉक्टर हैं और ईश्वर की दुनिया आपको खुद कह रही है कि आप एक डॉक्टर हैं।
<laughs> हाँ, यस, या
जब आपको ईश्वर ने डॉक्टर बनाया है तो फिर बोलने वाली बात ही नहीं है।
thank you.
Thank you so much sister, आपने अपनी इतनी ब्यूटीफुल जर्नी हमारे साथ शेयर की और हमारे दर्शकों ने बहुत कुछ सीखा है, मैंने बहुत कुछ सीखा है इस जर्नी से। And I must say you are a hero.
<laughs> Thank you so much.
Thank you. Om Shanti.
Om Shanti.
दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने जाना कि मैं मानती हूँ कि हमारी ज़िंदगी में कई सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। मैं मानती हूँ कि हमें कई बार लगता है कि बस अब और नहीं, लेकिन जो ईश्वर है वो देख रहा होता है, वो जानता है कि आपकी मंजिल क्या है। तो आप भले रुकिए, कुछ समय के लिए थक गए तो आप वहीं पर बैठ जाइए, लेकिन हार मत मानिए, क्योंकि ईश्वर ने जो मंजिल आपके लिए तय की है वो बहुत ही खूबसूरत है। बस आपको हिम्मत नहीं हारना है। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi Bane asan। ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Zindgi Bane asan, brahma Kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.